Hello friends, foodie channel पे आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको तिल से कलाकंद जैसी सॉफ्ट जो है बर्फी बनाना सिखाते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो उसे सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और हमारा वीडियो पसंद आता है तो उसे लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you. Friends, तिल से कलाकंद वाली बर्फी बनाने के लिए हम तिल लेते हैं, सफ़ेद तिल है ये, मिल्क पाउडर, मिल्क, पनीर और शुगर। ये अभी सबसे पहले हम तिल को सेक लेते हैं। सबसे पहले हम गैस को ऑन करते हैं और हम उसमें तिल डालते हैं। तिल को हम अच्छे से सेकते हैं। तिल को हम तब तक भूनेंगे जब तक इसमें चटकने की आवाज़ नहीं आए। इसको हम लगातार चलाते रहेंगे। गैस हमने बंद कर दिया। ये देखिए, आपको इसकी आवाज़ सुनाई दे रही होगी। हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं ठंडा होने के लिए। ये हमने एक प्लेट ली और उसमें हम अपनी पनीर को क्रश करते हैं। एकदम बारीक क्रश करना है। ये हमारी 150 ग्राम फ्रेश पनीर है। क्रश कर लिया है इसको। अब हम गैस को ऑन करते हैं। ये हमारा मिल्क पाउडर है। ये मेजरमेंट वाले कप से हमने 1 कप लिया है और इसमें आधा कप दूध डालते हैं और इसको मिक्स करते हैं। इसको अच्छे से मिक्स करते हैं जिससे इसमें गुठलियां ना बने। अब हम इसमें पनीर भी डाल देते हैं अपनी। गैस को स्लो रख करके और हम अपना तिल अभी ग्राइंड कर लेते हैं। ये हमने एक मिक्सर बाउल लिया और उसमें हमने ये तिल डाल दिए अपने। इसको बारीक ग्राइंड करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, तिल अच्छे से जो है ग्राइंड हो गया है, एकदम बारीक हो गया है। ये पिसे हुए तिल को हम मिल्क में डाल देते हैं।
अब हम इसमें अपनी शुगर भी डाल देते हैं और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इसको हम लगातार यूं ही चलाते रहेंगे जिससे ये लगे नहीं। 6-7 इलायचियों को कूट करके अब इसमें डाल देते हैं, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। और इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। फ्रेंड्स, एक बड़ी थाली के ऊपर हम फॉइल पेपर डालते हैं और इसके ऊपर हल्का सा घी लगा लेते हैं। इससे हमारी बर्फियां आराम से निकल जाती हैं। और ये हम इसके ऊपर डाल देते हैं और इसको अच्छे से फैला देते हैं। ऐसी प्लेन कटोरी लेके इसमें हल्का सा घी लगा करके और उससे हम अच्छे से एकदम लेवल में कर देते हैं। अब हम इसको थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देते हैं, फिर इसके हम पीसेस कर देंगे। फ्रेंड्स, ये हमारा ठंडा हो गया है। अब हम इसको कट करते हैं। ये हमारा कट हो गया है। हम एक सर्विंग प्लेट में निकाल करके रखते हैं।
फ्रेंड्स, ये हमारी बर्फी तैयार है।